नमस्कार दोस्तों, मैं हूं surjeet shyamal और आप देख रहे हैं WorkerVoice.in। दोस्तों, आप सभी को बेसब्री से इंतजार होगा कि 2019 और 20 का जो PF इंटरेस्ट है वो कितना मिलने वाला है। आज इसकी जानकारी देने जा रहा हूं क्योंकि सरकार ने इसकी घोषणा की है। इसके बारे में केंद्रीय श्रम मंत्री ने क्या कहा, इसके साथ ही पीएफ एक्ट जब से बना है तब से अब तक कब सबसे ज़्यादा पीएफ पे इंटरेस्ट दिया गया था, इन सारी बातों की जानकारी देने जा रहा है। तो इसके लिए आपसे अनुरोध है इस वीडियो पे आप अंत तक बने रहे और इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पे नया है तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ बेल आइकन क्लिक करके ऑल ऑप्शन को जरूर सेलेक्ट करें ताकि हम इस चैनल पे आपसे संबंधित जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो आइए दोस्तों, हम इसको स्टेप बाय स्टेप करके जानते हैं। सबसे पहले सभी दोस्तों को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। ऐसे मैं अभी जो PF interest rate के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं वो आपके लिए काफ़ी निराशाजनक है क्योंकि सरकार ने इसमें कटौती कर दी है और कटौती करने के बाद वित्तीय वर्ष 2019 से और 20 के बीच जो आपका PF interest rate रहेगा वो 8.5% होगा, जो कि अभी से पहले 8.65% था, यानी कि 0.15% इसमें कटौती की गई है। इससे पूरे देश के तकरीबन 6 करोड़ जो पीएफ खाता धारक हैं उन पे असर पड़ेगा। ऐसे एनडीटीवी के एक पोर्टल के अनुसार ये बताया गया था कि लेबर विभाग ने कहा है कि जो हमारा पहले इंटरेस्ट रेट है वही रहेगा, जबकि इसको कम कर दिया गया है। दैनिक भास्कर के अनुसार श्रम मंत्री संतोष गंगवार ने बताया कि EPFO के सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज की गुरुवार को बैठक हुई। बैठक में ब्याज दर घटाने का फैसला हुआ है। इस फैसले पे श्रम मंत्रालय को वित्त मंत्रालय की मंजूरी लेनी होगी। वित्त मंत्रालय चाहता है कि EPFO की ब्याज दर भी पब्लिक प्रोविडेंट फंड यानी कि पीपीएफ और पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम जैसी छोटी बचत योजनाओं के बराबर हो। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री श्री संतोष कुमार गंगवार की अध्यक्षता में केंद्रीय न्यासी बोर्ड यानी कि सीबीटी EPFO की 226वीं बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में बतौर उपाध्यक्ष श्रम एवं रोजगार सचिव श्री हीरालाल समरिया मौजूद थे। केंद्रीय भविष्य निधि सचिव श्री सुनील बर्थवाल ने सीबीटी EPFO के सदस्य सचिव के रूप में बैठक का संचालन किया। बैठक में नियोक्ता संघों एवं ट्रेड यूनियनों के प्रतिनिधि और वरिष्ठ अधिकारी भी उपस्थित थे। अब यह तो क्लियर हो गया कि इस बार आपको पीएफ पे जो इंटरेस्ट रेट है वो कम मिलेगा और ये कब मिलेगा, जब वित्त विभाग इसको मंजूरी दे देगा। अभी इन्होंने फैसला लिया है, फैसले को वित्त विभाग के पास भेजा जाएगा। जब वहाँ से हरी झंडी मिल जाएगी तो आपके अकाउंट में जो इंटरेस्ट है वो क्रेडिट कर दिया जाएगा, जो दर बताया गया यानी कि 8.5 के दर से। पिछले 8 सालों में जो इंटरेस्ट रेट है वो सबसे कम है। इसके साथ ही जैसा कि हमने आपको बताया था कि जब से ये पीएफ एक्ट बना है तब से लेकर के अभी तक क्या इंटरेस्ट रेट मिला है, कब सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट मिला है और इसकी जानकारी हम देंगे। तो आपको बता दें कि भारत सरकार ने जब उन्नीस सौ बावन में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की स्थापना की तब ये ईपीएफ स्कीम उन्नीस एक्ट को लागू किया गया। यहीं से पीएफ पे मिलने वाले ब्याज की शुरुआत हुई। तब की मौजूदा सरकार ने शुरुआत में पीएफ की ब्याज दर मात्र तीन प्रतिशत रखी थी, जिसके बाद वित्तीय वर्ष 1955-56 में इसे पहली बार बढ़ाया गया। दो साल के लिए तय की गई यह ब्याज दर 3.5 फीसदी रही। इसके बाद उन्नीस चौंसठ में यह बढ़ते हुए चार परसेंट तक पहुंच गई थी। इसके लिए आप पीएफ विभाग के वेबसाइट पर जाकर के खुद से चेक कर सकते हैं। ऐसे मैं लिंक अपने ब्लॉग पे दे दूंगा, जहां पे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि ईयरली जो PF interest rate था जो मैं बता रहा हूँ उससे मैच खा रहा है कि नहीं, क्योंकि जो भी जानकारी मैं दे रहा हूँ वो पीएफ के वेबसाइट से लेकर के दे रहा हूँ और ये जो है एक पीडीएफ में अपलोड किया हुआ है, उसी के अनुसार आपको जानकारी दे रहा हूँ। इसके बाद वित्तीय वर्ष उन्नीस सौ के बाद हर साल 0.25 परसेंट बढ़ाया जाने लगा। उन्नीस सौ उनहत्तर सत्तर तक बढ़कर ये 5.5 परसेंट पहुँच गई। हालांकि उसके बाद इसके लगातार 0.25 परसेंट पे ब्रेक लगा और EPFO ने वित्त वर्ष 1970-71 में इसे मात्र 0.10 परसेंट ही बढ़ाया था। इसके बाद उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में पहली बार ब्याज दर 8 परसेंट पर पहुंचा था। उसके बाद यह लगातार बढ़ते गया, लेकिन उन्नीस सौ अठहत्तर उनासी में सबसे बड़ा फायदा पीएफ धारकों को मिला, जब सरकार ने इसे 8.25 परसेंट करने के साथ ही 0.5 परसेंट का बोनस भी दिया। हालांकि यह बोनस उन लोगों के लिए था जिन्होंने कभी अपना पीएफ नहीं निकाला हो। बोनस के रूप में मिलने वाली रकम को सिर्फ उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर और उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के पीएफ पे ही दिया गया। पीएफ पर मिलने वाले ब्याज पहली बार दो डिजिट में उन्नीस सौ पचासी छियासी में पहुंची। उस दौरान सरकार ने इसे सीधे 9.90 से बढ़ा करके 10.15 कर दिया था। इसके बाद और ऊंची छलांग देखने को मिली। उसके अगले साल अगर आप देखेंगे तो उन्नीस सौ छियासी सतासी के लिए जो ब्याज दर था ग्यारह प्रतिशत पहुँच गया था। इसके बाद पहली बार ऐसा हुआ कि 10 साल तक जो पीएफ का इंटरेस्ट है वो नहीं बदला गया और उस समय जो अधिकतम इंटरेस्ट रेट है यानी कि 12 प्रतिशत दिया गया। लगातार ये 10 साल तक कर्मचारियों को मिलता रहा। पीएफ पे जो इंटरेस्ट रेट था वो लगातार 2000 ईस्वी तक मिलता रहा और इसको बदला नहीं गया। वित्त वर्ष 2000 से 2001 तक भी 12 परसेंट ही मिला। इसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी के प्रधानमंत्री सेवा काल में 2000 से 2002 में ब्याज दर 11 प्रतिशत किया गया। फिर 2001 से 2002 में घट के 9.5 परसेंट रह गया। इसके बाद लगातार गिरावट देखा जा सकता है और अब जो है 2019 से लेकर के 2020 वित्तीय वर्ष के बीच 8.5 परसेंट रह गया है। दोस्तों, पीएफ स्कीम के बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं या फिर पीएफ से रिलेटेड कोई भी कंप्लेन हो, कैसे कंप्लेन करें, इन सारी बातों की जानकारी के लिए आप यहाँ पे क्लिक करके हमारा वीडियो देख सकते हैं। अगर आप हमारे फेसबुक पे देख रहे हैं तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहां जा करके देख सकते हैं। इसके अलावा इस जानकारी को विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारे ब्लॉग WWW.workervoice.in पर जा सकते हैं। ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स में लिख करके जरूर बताएंगे। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और फेसबुक पे देख रहे हैं तो उसको भी लाइक करेंगे और फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करेंगे। इसके साथ ही विदा लेता हूँ, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।